Kahani Kursi Ki में अब कहानी महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में पिछले 11 दिनों से देश का सबसे बड़ा, आप कह सकते हैं कि सियासी हलचल का एपिसेंटर बना हुआ है और महाराष्ट्र से एक बड़ी खबर आ सकती है। कैबिनेट विस्तार और पोर्टफोलियो पर जो वहां पेच फंसा हुआ है वो हो सकता है कि आज सुलझ जाए। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के आवास पर एकनाथ शिंदे जी के घर पर डेढ़ घंटे तक एक मीटिंग हुई और इस बैठक में CM eknath shinde, deputy CM devendra fadnavis और दूसरे डिप्टी सीएम अजीत पवार, ये तीनों लोग थे। फडणवीस अब मीटिंग से बाहर चले गए हैं, लेकिन अजीत पवार और शिंदे के बीच में बातचीत अभी भी चल रही है और मंत्रालयों के बंटवारे पर आज कोई फैसला हो जाए इसकी गुंजाइश बढ़ती दिख रही है। अब इस समझौते का फॉर्मूला क्या होगा ये तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि दिल्ली में जो बैठक हुई जिसमें अजीत पवार भी थे और गृहमंत्री मौजूद थे, उसमें कहीं ना कहीं बात बन गई है। तो पिछले 24 घंटों में किस किस्म की हलचल है महाराष्ट्र में, आइए एक नजर उस पर हम डाल लेते हैं। और फिर ये क्यों भारतीय जनता पार्टी के लिए इतना इंपॉर्टेंट है और ये झगड़ा सुलझाने के बाद क्या महाराष्ट्र का संकट फाइनल तौर पर दूर हो जाएगा। दिल्ली में मुलाकात हुई जिसमें अजीत पवार, प्रफुल्ल पटेल और हसन मुशरिफ, ये तीनों नेता थे और इन्होंने गृहमंत्री amit shah के साथ मुलाकात की है। इनमें से एक नाम की बड़ी चर्चा है कि जब दिल्ली में मंत्रिमंडल का विस्तार होगा तो उसमें उनको जगह मिलेगी। प्रफुल्ल पटेल का नाम इसके लिए चल रहा है। बाकी हसन मुशरिफ भी पार्टी के बड़े सीनियर लीडर हैं और इनके ऊपर एजेंसियों की नजर भी है। दूसरा, दूसरी बड़ी बात यह है कि महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार में दरअसल पेच यह है कि विभाग कौन सा किसको दिया जाए। उससे भी बड़ी बात यह किससे लेकर विभाग एनसीपी को दिया जाए। सारे प्रमुख विभाग, जाहिर है जब दो ही दल थे गठबंधन के अंदर तो वो शिंदे सेना और bjp के बीच बटे हुए थे, लेकिन अब अजीत पवार जिसे कहते हैं लायंस शेयर वो मांगना चाह रहे हैं और इसके लिए खास तौर पर मुख्यमंत्री शिंदे तैयार नहीं है। अजीत पवार चाहते हैं कि एनसीपी को वित्त मंत्रालय मिलना चाहिए, शिंदे गुट इसका साफ विरोध कर रहा है। एमवीए की सरकार में आ, उनको पहले फंड मिलने की दिक्कतें हुई थी, तो ये वो कह रहे हैं कि अब हम वैसी परिस्थिति में कहीं दोबारा फंसना नहीं चाहते हैं। और इसके अलावा बाकी कई और विभागों को लेकर के पावर है, रेवेन्यू है, इस सब को लेकर के भी अभी डिमांड चल रही है एनसीपी की तरफ से। महाराष्ट्र की राजनीति की कर रहे थे, दिल्ली में एक अहम मीटिंग हुई और उसके बाद अब महाराष्ट्र में वो मुलाकात चल रही है। कई दिन हो चुके हैं जब अजीत पवार अपने साथियों के साथ जो हैं वो इस सरकार में शामिल हुए हैं, लेकिन अभी तक उनके मंत्रियों को विभाग नहीं दिए जा सके हैं। चौगांवकर साहब, क्या मामला फंसा हुआ है और अब दिल्ली की बैठक और महाराष्ट्र की बैठक के बाद कोई नतीजा निकला है?
देखिए, मुझे लग रहा है कल जिस हिसाब से रात को amit shah के साथ इनकी बैठक हुई है तो उसके बाद निश्चित रूप से कोई सॉल्यूशन निकला होगा। लेकिन देखिए, सिर्फ eknath shinde का विरोध नहीं है मंत्रा, मंत, मंत्रिमंडल में विस्तार में इनको जो विभाग देना उसको लेके devendra fadnavis और भारतीय जनता पार्टी के लिए भी बड़ी एक समस्या है। देखिए, जब eknath shinde को मुख्यमंत्री बनाया गया तो सारे बड़े विभाग भारतीय जनता पार्टी के पास आए। devendra fadnavis के पास गृह मंत्रालय है, वित्त मंत्रालय devendra fadnavis के पास, हाउसिंग devendra fadnavis के पास है, पावर devendra fadnavis के पास है, law and justice devendra fadnavis के पास है। तो मुझे ऐसा लग रहा है रेवेन्यू भारतीय जनता पार्टी के पास मंत्रालय है। तो अब ऐसी स्थिति में अगर अजित पवार को आप फाइनेंस देते हैं तो devendra fadnavis का खाली गृह मंत्रालय से काम चला लेंगे क्या? उनके पास, उसके पास दूसरे मंत्री को देना, छगन भुजबल जैसे बड़े नेता हैं वहाँ पर, और भी पूर्व कैबिनेट मंत्री है, तो उनको भी बड़े विभाग आप अगर दोगे तो वो भारतीय जनता पार्टी के पास से ही जाने वाले हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के एमएलए उसको कितना एक्सेप्ट करेंगे, भारतीय जनता पार्टी से कितना स्वीकार करेंगे, सबसे बड़ी समस्या ये। दूसरी समस्या ये कि eknath shinde किसी भी स्थिति में नहीं चाहते कि अजित पवार के आने के बाद बड़े मंत्रालय अजित पवार को दिए जाए। और अजित पवार ने बहुत साफ कहा है, जो कल बैठक हुई थी amit shah जी के, उसमें उन्होंने कहा है कि विभागों के अलावा मुझे पुणे, सातारा और सांगली के पालक मंत्री का पद भी चाहिए। ये बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट जगह है जहाँ पर के पालक मंत्री जो बनते हैं वो क्षेत्र में काफ़ी दबदबा रखते हैं। तो अजित, अमित, अजित पवार ने amit shah से बहुत कहा है कि मुझे पुणे का पालक मंत्री एनसीपी का ही मंत्री को बनाना होगा। इसके अलावा अजित पवार ने सहकारिता और ग्रामीण विकास मंत्रालय में भी दावा ठोका है, क्योंकि महाराष्ट्र की राजनीति में फाइनेंस, सहकारिता मंत्री और ग्रामीण मंत्रालय, ये तीनों बहुत बड़े मंत्रालय माना जाते हैं जनता से पकड़ के बीच को लिखते हुए। तो ये तीनों मंत्रालय फिलहाल bjp के पास है, गिरीश महाजन के पास ग्रामीण विकास मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय पास अतुल जी के पास है। तो अब भारतीय जनता पार्टी ये बड़े मंत्रालय अगर दे देगी तो भारतीय जनता पार्टी के पास इसको पांच सांसद है, तो भारतीय जनता पार्टी कैसे प्रदेश में काम करेगी?
जी।
तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सिर्फ eknath shinde की नाराजगी नहीं है, devendra fadnavis भी बड़े मंत्रालय अजित पवार को देने को तैयार नहीं होंगे। और अजित पवार
अब सवाल यह है समीर साहब कि ये जो अजीत पवार की डिमांड्स हैं ये वाजिब है या गैर वाजिब है?
नहीं, मुझे ऐसा लगा है कि फिलहाल अब अजित पवार ने एग्जैक्टली कितने विभाग मांगे और क्या-क्या डिमांड किए ये पूरा बाहर नहीं आ पाया। लेकिन अजित पवार जिस तरह की राजनीति करते हैं वो बहुत मतलब महाराष्ट्र की राजनीति के दबंग नेता कहलाते हैं। वो अगर डेप्यूटी सीएम भी रहते थे तो एक सीएम की तरह व्यवहार अक्सर वो करते थे। तो किसी भी पार्टी के साथ जाएंगे तो वो अपना दबदबा पूरा बनाने की कोशिश करेंगे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि उन्होंने जरूर बड़े विभाग मांगे होंगे, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए कि जिसमें eknath shinde की सरकार के भी चालीस विधायक है, भारतीय जनता पार्टी के एक सौ पाँच विधायक है और अब अजित पवार के बत्तीस विधायक साथ में आ गए, तो मुझे लग रहा है कि अजित पवार को इस मामले में थोड़ा धैर्य रखना चाहिए और बड़े विभागों के लिए बहुत नहीं अड़ना चाहिए।
जी, कांग्रेस हंस रही है इस परिस्थिति पर, कह रही है आपने चलिए बंगला दे दिया, दफ्तर दे दिया, विभाग मिले ना मिले क्या फर्क पड़ता है? देवेंद्र,
निश्चित तौर पे बहुत पेचीदगी वाली स्थिति है और इस तरह से जोड़ तोड़ करके जब आप सरकार बनाते हैं ये इनके इन प्रकार हैं तो ऐसी तस्वीरें सामने आती ही हैं। जैसे शिंदे के जो लोग हैं वो बार बार इस बात को कह रहे थे सौरभ, और ये बात दिल्ली तक पहुंची कि पिछली सरकार में शिंदे गुट के जो अभी विधायक हैं उनको फंड को लेके, क्योंकि तब वित्त मंत्रालय का जिम्मा अजीत पवार के पास था, वो उनके फंड को रिलीज नहीं कराते थे। और आपने ध्यान दिया होगा कि पिछले दिनों राजनीतिक चर्चा में आरोप प्रत्यारोप में यह लगा भी था कि वो बेसिकली bjp devendra fadnavis का ऑपरेशन था, devendra fadnavis ये काम करा रहे थे। उसके पीछे वजह जो भी हो, लेकिन समझा जा सकता है कि अगर इस प्रकार का अविश्वास हो तो स्थिति कितनी पेचीदगी भरी हो सकती है। bjp के लिहाज से बहुत मुसीबत इसलिए नहीं होने जा रही है कि bjp में कोई भी नेता इंक्लूडिंग devendra fadnavis ऐसे नहीं है कि अगर दिल्ली से कोई कमांड चला जाए तो उसको थोड़ा भी मोल भाव करने की वो स्थिति में हो। लेकिन शिंदे के लिए निश्चित तौर पर मुसीबत रहेगी और eknath shinde और अजीत पवार का टसल सौरभ आगे आने वाले दिनों में भी आपको लगातार देखने को मिलेगा और जगह-जगह देखने को मिलेगा। bjp की पहली और सबसे बड़ी प्राथमिकता भी यह है कि अगले लोकसभा चुनाव तक हम बहुत ठीक तरीके से रहें ताकि लोकसभा चुनाव का परफॉर्मेंस अच्छा हो जाए। तो bjp सरकार के मंत्रालय को लेकर बहुत ज़्यादा खींचतान और तनाव में फंसेगी ऐसा नहीं है, लेकिन eknath shinde और अजीत पवार उन दोनों का टसल तो बड़ा भारी रहेगा और वहां पर devendra fadnavis और bjp के लिए मुसीबत ये रहेगी कि कैसे कोऑर्डिनेशन बना के वो चलें। amit shah के साथ बैठक में क्या फाइनल हुआ यह तो हमें नहीं बताया गया, लेकिन समझा जा सकता है, समझा जा सकता है कि amit shah ने जो एक लाइन दे दी होगी उस लाइन पे आज शाम तक वो फाइनल नतीजा कोई निकल जाएगा वहां पे।
भाई एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह पाती थी, यहाँ तीन तीन है। हर्षवर्धन जी,
नहीं नहीं, तीन है नहीं, तीन लाई गई हैं। ये कोई ऐसा थोड़ी ना है कि तीन तलवार थी, ये तो लाई गई है और दूसरे की म्यान तोड़ने के लिए ये तलवार वहां की ला के यहाँ रख ली गई है। तो इसमें कोई मतलब ये कोई भारतीय जनता पार्टी ने तय करके किया फैसला है। amit shah ने तय करके उद्धव ठाकरे और शरद पवार को उनकी राजनीतिक हैसियत बनाने के लिए, बताने के लिए किया है, तो उसका जो खामियाजा है वो भी भुगतना पड़ेगा। लेकिन एक जो
इसमें एक केवल एक अब केवल केवल ये, ये जो मैंने अभी कहा आपसे वो इसलिए क्योंकि ऐसा बहुत कम होता है कि एक सरकार में तीन ऐसे लोग हों जो काबिल भी हों, महत्वाकांक्षा भी रखते हों, और दो तो उसमें एक हैं और एक रह चुके हैं जो मुख्यमंत्री रहे हों।
नहीं, मुझे लगता है कि महत्वाकांक्षा तो देखिए सबकी होती है राजनीति में, लेकिन यहाँ चूंकि महत्वाकांक्षा आपने उसको हवा दी है, ये महत्वाकांक्षा तैयार नहीं थी। अगर कोई amit shah, कोई भारतीय जनता पार्टी नहीं होती तो eknath shinde की महत्वाकांक्षा इतनी बड़ी थोड़ी ना हो जाती कि वो उद्धव से आगे निकल जाते, या अजीत पवार की महत्वाकांक्षा कितने भी हो लेकिन वो शरद पवार के आगे थोड़ी निकले। यहाँ महत्वाकांक्षा को हवा भी दी गई है और वो राजनीतिक तौर पर भाजपा के लिए जरूरी था, amit shah के लिए जरूरी था। अब सवाल यह है कि क्या इन तीनों का संतुलन बनेगा? तो फडणवीस और शिंदे ये तो संतुलन बना के तली चली रहे थे। अब लोकसभा चुनाव तक मुझे नहीं लगता कि अजीत पवार जहां तक चले गए हैं वो लौटकर फिर से कुछ गड़बड़ होते देखना चाहेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अंतिम जो एक जिसको कहते हैं ना कि कहां तक पहुंचेंगे, तो अंतिम दरबार है amit shah का। अगर वहां जाकर बैठ गए हैं तो मुझे लगता है कि सहमति बन गई होगी, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे सब की तरफ से, जिसको कहते हैं ना कि थोड़ा कुछ कम तुम कर लो, थोड़ा सा हम कर लेते हैं, और वहां जाकर मामला बन जाएगा।
जी अच्छा, देखिए ये विभागों की और पद की लड़ाई जो है ये ऐसा नहीं है कि केवल bjp के खेमे में या जो महायुति बनी महाराष्ट्र में केवल वहां पर दिखाई दे रही है। विपक्ष वहाँ कोई सरकारों के लिए नहीं झगड़ा है। विपक्ष में ये चल रहा है कि जब सारे नेता आपको नेताओं को एक होना है तो कोई अलायंस बनेगा, उसका कुछ नाम भी बनेगा, जैसे फिलहाल हम पीडीए कहते हैं। अब उस पीडीए को कौन चलाएगा? वहाँ भी तो कोई एक पद होगा, कोई अध्यक्ष होगा, कोई कन्वीनर होगा। इसको लेकर के खबर है, आपको बता दें 17-18 तारीख को बैंगलोर में 24 पार्टियाँ मिलने जा रही हैं। पटना में 15 मिली थी, इस बार 24 मिलेंगी। नीतीश कुमार अपना नाम खबर है कि वो सबसे ऊपर रखना चाहते हैं और खुद नहीं चाहे, खुद नहीं चाहे कहें, लेकिन बाकी नेताओं के जरिए वो ये बात कहलवा रहे हैं कि वही कन्वीनर बने इस मोर्चे का, विपक्षी मोर्चे का। लेकिन कांग्रेस पार्टी ने ऐसा लगता है कि उनकी स्कीम में एक पेच फंसा दिया। अब क्योंकि कांग्रेस शासित राज्य कर्नाटक के अंदर बैठक होने जा रही है तो वहाँ सोनिया गांधी मौजूद होंगी। पटना की बैठक में सोनिया गांधी नहीं थी। अब सोनिया गांधी आप मान सकते हैं कि इस वक्त विपक्ष में जितने भी नेता हैं, कितनी भी पार्टियाँ हों, सब नेताओं में इस वक्त सबसे सीनियर लीडर, सबसे रिस्पेक्टेड लीडर विपक्ष के नेताओं में वो सोनिया गांधी है। चाहे शरद पवार से आप तुलना कर लें, नीतीश कुमार से आप तुलना कर लें, चाहे कोई और नेता हो, ममता बनर्जी हो, हर कोई सोनिया गांधी की इज्जत भी करता है। सोनिया गांधी के नाम पर किसी को प्रॉब्लम भी नहीं होती है। अब सवाल यही है कि यूपीए का चेयरपर्सन वो रही, अब उसके बाद क्या इस पीडीए की चेयरपर्सन या कन्वीनर भी वो रह सकती है? और ज्यादातर दलों के नेता ये चाहते हैं कि सोनिया गांधी अगर आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। नीतीश कुमार के नाम से कुछ एक लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है और नीतीश कुमार अभी चाहते जरूर हैं कि इसका जिम्मा, क्योंकि उनके, उन्होंने इसकी शुरुआत की, पहल की कि विपक्षी दल एकजुट हो, तो उनका नाम आगे बढ़ाया जाए, लेकिन उनके नाम पर आम सहमति अभी तक बन नहीं पाई है। अब ये झगड़ा जो है कहां तक पहुँच रहा है, या झगड़ा इसे कहें या अभी केवल चल रहा है, मुकदमा ही चल रहा है कि किसका नाम आगे चलेगा? हर्षवर्धन जी, सोनिया गांधी, नीतीश कुमार।
नहीं, मुझे लगता है कि इसमें नीतीश कुमार के पास एक तो बहुत विकल्प नहीं है, और जो उन्होंने, जिसको कहते हैं ना कि राजनीतिक तौर पर आप कैसे अपने आप को प्रस्तुत करते हैं, तो नीतीश एक ऐसे नेता के तौर पर खुद को प्रस्तुत कर रहे हैं जो सब कुछ छोड़ने को तैयार है लेकिन भाजपा को हराएगा, विपक्षी एकता कराएगा। तो सोनिया गांधी को संयोजक बनाया जाएगा, इसमें अभी भी मुझे संदेह है। सोनिया गांधी भले ही वो एक, जिसको हम कहें आज की भाषा में मार्गदर्शक के तौर पर दिखेंगी, लेकिन सोनिया संयोजक के तौर पर नहीं जाने वाली हैं।
अच्छा,
अंत में संयोजक का पद किसी ऐसे व्यक्ति को ही मिलेगा जो नॉन कांग्रेस पार्टी से होगा। कांग्रेस पार्टी का कोई भी संयोजक नहीं बनने जा रहा है। और सोनिया के नाम पर अगर होगा तो मुझे लगता है किसी को भी असहमति नहीं होगी, ये सारे लोग तैयार हो जाएँगे। उसकी वजह क्या? क्योंकि सबको लगता है कि सोनिया गांधी को जो राजनीति करना था वो कर चुकी हैं, इसके आगे की उनकी राजनीति नहीं है। अगर वो होंगी भी तो एक तरह से सिंबॉलिक ज्यादा होगा, किसी न किसी को उन्हें साथ में रखना होगा। तो हो सकता है कि संयोजक के साथ सह संयोजक भी इस जो अभियान है उसका बनाया जाए।
मतलब लोग बाकी दलों को प्रॉब्लम कांग्रेस पार्टी से है, लेकिन सोनिया गांधी के नाम पर सर।
सोनिया गांधी, चूँकि और कोई बनेगा, अगर राहुल गांधी बनेंगे तो वो मुश्किल होगी।
ठीक।
सोनिया, मुझे लग रहा है कि सोनिया की संभावना बहुत कम लग रही है, क्योंकि सोनिया के स्वास्थ्य की समस्या भी है, हेल्थ इश्यू भी है, और जो संयोजक बनेगा उसे लगातार विपक्षी पार्ट, सभी पार्टियों के साथ लगातार बात करना पड़ेगी, पूरे प्रदेशों में दौरा करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि सोनिया का स्वास्थ्य इस बात का उनको इजाज़त नहीं देता है और सोनिया की वो अंडरस्टैंडिंग बाकी दलों के साथ नहीं जो नीतीश कुमार के लंबे समय से रही है। देखिए, अब नीतीश कुमार भी बनना चाहते हैं संयोजक, क्योंकि नीतीश कुमार के गुरु जॉर्ज फर्नांडिस एनडीए के संयोजक रह चुके हैं। तो नीतीश कुमार चाहते हैं कि अब मैं एनडीए का नहीं बन सकता हूं तो मैं यूपीए का और एक नया गठबंधन बना के संयोजक बन जाऊं।
नहीं, वो भी नहीं, एक जैसे देसी भाषा में कहते हैं ना भाई, एक चौधरी बनने वाली बात है,
ये बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अभी तक तो अगुवा वो रहे हैं ना, तो पगड़ी कैसे किसी और के सर चली जाएगी।
बिल्कुल नहीं, लेकिन नीतीश कुमार इस कोशिश में है कि किसी भी तरीके से मैं इसका संयोजक बनूं, तो उस, उससे उनका बेनिफिट ये लग रहा है कि हो सकता है कि अगर कोई ऐसी स्थिति बनती है कि अगर प्रधानमंत्री बनने की बारी आती है तो मेरी दावेदारी पुख्ता हो जाएगी। तो बेसिकली नीतीश कुमार की पूरी मुहिम अपने आप को दिल्ली की राजनीति में स्टेब्लिश करने के लिए, और इसलिए वो लगातार बिहार को छोड़कर पूरे देश का दौरा कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी और बिल्कुल, तो वो इसलिए वो पूरे देश का दौरा करके अपने आप को स्टेब्लिश करने की कोशिश में लगे हुए हैं कि मोदी के खिलाफ एक फ्रंट बनाया जाए जिसका चेहरा मैं बन सकूं, और फिर मीडिया में चर्चा चले कि मोदी के सामने नीतीश है।
अच्छा, तो बिहार से तो उनको धक्का पहले ही लग रहा है, <laughs> उससे उससे पहले वो चाहते हैं कि हम्म, ठीक। अब सवाल अभी इस वक्त लोगों के मन में देवेंद्र ये होगा, पहली मुलाकात के बाद दूसरी मुलाकात में बात कितनी आगे बढ़ सकती है, क्योंकि जाहिर है अभी तक तो कुछ नहीं, आप पहली मुलाकात में लोग मिले थे, सबने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके केवल इतना ही कहा, एक ही बात सब रिपीट कर रहे थे उसमें, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, अखिलेश यादव, कि हम सब मिलकर लड़ेंगे, सब एक साथ है, लेकिन आपको उसको कोई फॉर्म, कोई स्ट्रक्चर देना पड़ेगा। इस बैठक से क्या उम्मीदें की जा सकती हैं?
तुरंत तो नहीं सौरभ, क्योंकि उसमें सबसे बड़ी समस्या ये नहीं है कि आपके इशूज़ क्या होंगे। इशूज़ अगर आप देखें तो सबके कॉमन हैं। इशूज़ बड़ा ये रहेगा कि जो आप टिकट डिस्ट्रीब्यूशन करना है कि किस दल पे, कौन सा दल कहाँ लड़ेगा चुनाव में। जैसे बंगाल की बात कर लें, उसमें कांग्रेस कितना लड़ना चाहेगी, उत्तर प्रदेश की बात कर लें या केरला की बात करें, वहाँ पे लेफ्ट कांग्रेस की क्या स्थिति रहेगी, वो एक बड़ी मुसीबत है। और ये जो रणनीति है कि कम से कम साढ़े चार सौ सीटें ऐसी हों जहाँ पर bjp के कैंडिडेट के खिलाफ सिर्फ एक ही उम्मीदवार हो अपोजिशन का, इस रणनीति को धरातल पर लेकर आना वो एक बड़ा चैलेंज होगा। और जो कन्वेनर की बात जैसे सोनिया गांधी कर लें या नीतीश कुमार कर लें, मुझे लगता नहीं कि नीतीश कुमार को एक्सेप्ट किया जाएगा उस रूप में, लेकिन और नीतीश कुमार भी बहुत ज़्यादा इसके लिए दबाव बनाए इस बात की भी संभावना बिल्कुल नज़र नहीं आती, क्योंकि नीतीश कुमार की जो पूरी पॉलिटिक्स है इस मामले में वो दो चीज़ों पर सौरभ टिकी हुई है। पहली बात तो ये कि एक ऐसा सिचुएशन आए जिसमें एनडीए को बहुमत ना मिले और वहाँ पर सर्वमान्य नेता के तौर पे एक ढूंढा जाए ना जिसके सबके साथ इक्वेशन अच्छे हों, तो उसमें उनका नाम आ जाए। वो पोस्ट इलेक्शन ज़्यादा अपनी संभावना देख रहे हैं बनिस्बत इसके कि पहले उनको प्रोजेक्ट कर दिया जाए। पहले प्रोजेक्ट करने को लेकर जब आपको याद होगा कि दिल्ली में राहुल गांधी से वो मिलने गए थे और उसके बाद ही वो अलग हुए थे, तो राहुल गांधी से जब उनकी मुलाकात हुई थी तो उस मुलाकात में उन्होंने एक इच्छा अपनी व्यक्त की थी कि पहले आप कैंडिडेचर का अनाउंसमेंट कर दें, कांग्रेस पार्टी की तरफ से, राहुल गांधी की तरफ से उस समय वो दो टुक शब्दों में मना कर दिया गया था। उसी दिन नीतीश कुमार और पीके के बीच बातचीत हुई थी और तब नीतीश कुमार ने अपना रास्ता अलग अख्तियार कर लिया।
जी।
अब ये स्थिति वो समझ रहे हैं, लेकिन बाद वाली संभावना को जिंदा रखने के लिए वो ये चाहते हैं कि सबके इक्वेशन ठीक रहो, सबके साथ उनके इक्वेशन ठीक रहें और एक बार जब रिजल्ट आ जाए तो अगर वो वो ये मान के चलते हैं कि बिहार में तीस से बत्तीस सीटें आएंगी उनकी महागठबंधन की, और इसके आधार पर वो सबसे बड़ी ताकत बने, सहमति के लिए।
अच्छा। जी। उनकी दावेदारी मजबूत हो जाए।
हाँ।
जी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।